हैलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Digital Gulab Guru चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Aadhar card से mobile number को कैसे लिंक कर सकते हैं और इस वीडियो के अंदर मैं जो आपको तरीका बताने वाला हूं केवल यही एक तरीका है 2023 में अपने Aadhar card से mobile number को लिंक करने का। इसके अलावा 2023 में Aadhar card से mobile number को लिंक करने का कोई दूसरा तरीका है ही नहीं। आप में से काफ़ी सारे लोग YouTube पर सर्च करते हैं कि घर बैठे Aadhar card से mobile number को कैसे लिंक कर सकते हैं और YouTube पर काफ़ी सारे वीडियोस पहले से ही अपलोड हैं, वो आपको मिल जाते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आज के समय में वो सारे के सारे वीडियो बिना काम के हैं, क्योंकि Aadhar card की एक बड़ी अपडेट आई है और इस अपडेट को आने के बाद केवल एक ही तरीका बचा है जिससे आप अपने Aadhar card से mobile number को लिंक कर सकते हैं और आपके Aadhar card से mobile number 100% जो है लिंक होगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूं। तो अगर आपके Aadhar card के साथ mobile number लिंक नहीं है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं और स्टेप बाय स्टेप करके पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूं। हैलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Digital Gulab Guru चैनल। वीडियो पसंद आएगा तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE तो आप ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को माई आधार के पोर्टल पर लेके चलता हूं और वहां पर आपको दिखाता हूं कि आप माई आधार के पोर्टल से अपने Aadhar card में mobile number को लिंक कर सकते हैं कि नहीं। आपको गूगल में आना है और लिखना है my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in. लिखने के बाद आप इसे सर्च करेंगे, आप इस पोर्टल पर आ जाएंगे। आप सभी की सहूलियत के लिए इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आप क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हो। वेबसाइट पर आने के बाद अगर आप जो है थोड़ा सा नीचे की साइड में आओगे तो यहाँ पर वो सारी सर्विसेज दी गई हैं जिनको आप ऑनलाइन ही यूज़ कर सकते हो। जैसे अगर आपको Aadhar card डाउनलोड करना हो तो कर सकते हो, पीवीसी Aadhar card मंगा सकते हो, पीवीसी Aadhar card का स्टेटस चेक कर सकते हो और अपना एनरोलमेंट चेक कर सकते हो स्टेटस, और यहाँ पर लोकेशन एनरोलमेंट सेंटर को देख सकते हो, अपॉइंटमेंट को बुक कर सकते हो। इसी तरीके से अपना ईमेल और mobile number वेरीफाई कर सकते हो, अपने आधार को लॉक अनलॉक कर सकते हो और भी कुछ यहाँ पर सेवाएं दी गई हैं, आप इनका ऑनलाइन ही फायदा ले सकते हो। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज को नोटिस करोगे कि यहाँ पर जो है ना ही अपडेट आधार का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है और ना ही आपको mobile number लिंक करने का ऑप्शन दिखाई देगा, क्योंकि आपने पहले देखा होगा कि यहाँ पर जो है आपको अपडेट आधार का ऑप्शन दिखाई दे रहा था, जिस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप अपने Aadhar card में नाम, पिता का नाम, जेंडर और एड्रेस को और डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते थे। लेकिन अभी के टाइम में जब से Aadhar card की नई अपडेट आई है तब से जो है वो ऑप्शन को यहाँ से हटा दिया गया है। यानी कि अब जो है आप ऑनलाइन अपने Aadhar card में ना ही अपना नेम को चेंज कर सकते हो, ना ही फादर नेम, ना ही एड्रेस, ना ही डेट ऑफ बर्थ, ना ही जेंडर, ये कुछ भी जो है आप अपने Aadhar card में ऑनलाइन चेंज नहीं कर सकते हो। और Aadhar card में mobile number को लिंक करने का जो ऑनलाइन प्रोसेस था ना, वो पहले भी नहीं था और आज भी नहीं है। यानी कि आप घर बैठे ही अपने Aadhar card में ऑनलाइन तरीके से अपना mobile number लिंक नहीं कर सकते हो। तो सवाल ये आता है कि फिर आप अपने Aadhar card में mobile number को लिंक कैसे करोगे। देखिए, आप YouTube पर जितनी बार भी सर्च करेंगे कि Aadhar card में mobile number को लिंक कैसे करें, ढेर सारे आपको वीडियोस मिल जाएंगे और उसमें घुमा फिरा करके सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका बताया जाता है अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए और ऑफलाइन जो है अपने Aadhar card में mobile number को लिंक करने के लिए। और काफ़ी सारी वीडियोस में तो ये भी बताया गया है कि अगर आपके Aadhar card से mobile number लिंक नहीं है और आप जो है उसे घर बैठे ही लिंक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इसके बाद जो है आपको IPPB customers पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप जो है इंडिया पोस्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे, जहां पर आपको door step banking service request form मिलेगा और इस फॉर्म को जो है आपको भरना होता है। थोड़ा सा नीचे की साइड में आने के बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा आधार मोबाइल अपडेट का। इस पर आपको टिक करने के बाद इस फॉर्म को भरना होता है। इस फॉर्म में अपना जो है सबसे पहले मिस्टर या मिसेस सेलेक्ट करना होता है, अपना full name, last name, mobile number, email, अपना कंप्लीट एड्रेस, पिन कोड, अपना नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस और इसके बाद जो है ब्रांच, डिवीजन, रीजन, इसके बाद सर्कल, स्टेट और इसके बाद जो है इस कैप्चा को भरने के बाद इसके अंदर सबमिट पर क्लिक करना होता है। तो आपकी रिक्वेस्ट जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के यहाँ पर चली जाती है, जो भी आपने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस को सिलेक्ट किया होगा। इसके बाद जो है वहाँ से कर्मचारी आते हैं आपके Aadhar card में mobile number update करने के लिए आपके घर पर। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप गांव यानी विलेज एरिया के रहने वाले हैं तो विलेज एरिया में इस फार्म की कोई भी कीमत नहीं है। इस फार्म को फर्जी में भरवाया जाता है क्योंकि गांव के एरिया में कोई भी पोस्टमैन घर पर आता ही नहीं है। मैंने कई बार इस फार्म को भर के देख लिया, कोई भी पोस्टमैन ना ही कॉल करता है और ना ही हमारे घर पर आता है हमारे Aadhar card में mobile number को लिंक करने का। तो ये जो तरीका है ये मुझे नहीं पता कहाँ पर काम करता है, लेकिन यहाँ पर दिया गया है। तो काफ़ी सारे लोग जो है इसी फार्म को भरना बताते हैं कि इसको भर दीजिए और इसको भरने के बाद आप सबमिट करोगे तो आपके यहाँ पर पोस्ट ऑफिस के तरफ से एक सर्विसमैन आएगा और वो आपके mobile number को आपके आधार कार्ड के साथ लिंक करेगा। लेकिन शहरों में ये तरीका काम करता है कि नहीं, ये मुझे नहीं पता है। मैं विलेज एरिया में रहता हूँ, विलेज यानी गाँव के एरिया में ये तरीका बिल्कुल भी नहीं काम करता है। इसके लिए आपको इस फॉर्म को भरने की कोई भी जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि हम अपने आधार कार्ड में mobile number को लिंक कैसे करेंगे। तो देखिए, लिंक करने के लिए आपको जो है आधार सेंटर ही जाना होगा। आप अपने लोकल मार्केट में जो भी आपकी मार्केट है उसमें आपको पता करना होगा कि आपके मार्केट में आधार सेंटर कहाँ कहाँ पर है। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये जो मैंने अभी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक आपको बताया है, अगर आपके एरिए में पोस्ट ऑफिस बैंक है ना, तो आप वहां पर जा कर के इस सेवा का लाभ ले सकते हो। लेकिन आप ये चाहो कि इस फॉर्म को भरने के बाद खुद कर्मचारी हमारे घर पर आए तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन अगर आपको अपने आधार कार्ड में mobile number को अपडेट करवाना है, लिंक करवाना है, तो आप जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट यानी पोस्ट ऑफिस पर जा कर के लिंक करवा सकते हो। आधार कार्ड ने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक को अथॉरिटी दे दी है सारी चीज़ें अपडेट करने के लिए। Photo, mobile number, email address, पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, पता, ये सारी चीज़ें आधार कार्ड ने इंडिया पोस्ट पेमेंट को अथॉरिटी दे दी है। अगर आपके नियरेस्ट कोई पोस्ट ऑफिस है तो आप वहां पर जा कर के इस सेवा का लाभ ले सकते हो, पोस्ट ऑफिस पे मिल जाता है, लेकिन आपको वहां पर जाना ही पड़ेगा। अगर आपको नहीं पता है कि आपके आसपास में कहाँ पर पोस्ट ऑफिस है या फिर कहाँ पर जो है आधार कार्ड सेंटर है, तो ये पता करने के लिए आपको जो है U I D A I dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको अपडेट आधार वाले सेक्शन में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, update Aadhaar at enrolment update centre. आप इस पर भी क्लिक करेंगे तो भी जो है आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे, या फिर जो मैंने आपको अभी पीछे दिखाया था ये वाली वेबसाइट, यहाँ पर भी जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा लोकेट एनरोलमेंट सेंटर। आप इस पर भी क्लिक कर दोगे तो भी जो है आप इस तरीके के पेज पर आ जाओगे। देखिए दोनों पेज सेम है। अब आपको क्या काम करना है कि यहाँ पर आपको जो है अपने आसपास के आधार सेंटर जो है पता करने हैं। पता करने के लिए आप स्टेट वाइज भी पता कर सकते हो या फिर पोस्टल यानी पिन कोड के भी जरिए पता कर सकते हो। तो पोस्टल पे आप क्लिक करेंगे, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप अपना पिन कोड इसके अंदर डालेंगे। पिन कोड डालने के बाद ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इसके अंदर डालने के बाद लोकेट अ सेंटर पर क्लिक करेंगे। पिन कोड डालने के बाद ये कैप्चा इसके अंदर डालने के बाद लोकेट सेंटर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी। जो आपने पिन कोड डाला है उसके नियरेस्ट जो भी आधार सेंटर होंगे वो सारे के सारे यहाँ पर जो है लिस्ट दिखाई देंगी। आप देख सकते हो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरीके से हमारे जो नियरेस्ट आधार सेंटर है काफ़ी सारे सेंटर खुल चुके हैं। आप ये देख सकते हो। आप इनका एड्रेस भी यहाँ पर देख सकते हो, सभी के एड्रेस जो है लिखे हुए हैं। आप इन एड्रेस पर जा कर के इन आधार सेंटर से अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर को लिंक करवा सकते हो। बस यही एक तरीका है, किसी न किसी तरीके से आपको आधार सेंटर जाना ही होगा। वीडियो के लास्ट में मैं आपको यही बता दूं कि ऑनलाइन कोई भी ऐसा तरीका नहीं है कि जो आप घर बैठे ही अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर को लिंक कर सको। अगर आपको अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर को लिंक करना है तो आपको आधार सेंटर जाना ही है, इतना आपको समझ लेना है। बिना आधार सेंटर जाए आपका जो है आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा। आप कितने भी वीडियोस देख लो, कितना भी अपना टाइम खराब कर लो, सब कुछ वेस्ट ही होने वाला है, सब कुछ बेकार ही होने वाला है। उम्मीद करूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि अगर आप अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर को लिंक करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे ज़रूर से कमेंट करिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।